वेलकॉम बच्चों, नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का परिक्षन नस्देख है, आज हो गया आपका फ्राइडे, संडे से इग्जामिनेशन आप सब्सक्राइब तो निरंतर पेपर्स को सॉल्व कर रहे हैं, आपके साथ अच्छे कोश्चन्स का कलेक्षन लेके आ रहे हैं, उसी क्रम में बच्चों, आज की क्लास बहुत महत्तोपूर है, अगर आप अंत तक जुले रहेंगे तो निश्यतोर पे पाइथन का एक सेट, ओ लेविल में पुराने परिक्षाओं के सेट को हम सॉल्व करा रहे हैं, और आज उसी क्रम में एक नया सेट लेकर मैं आपके सामने उपस्तित हूँ बच्चों, तो आएए बिना विलंब और देर की में बहुत ज़्यादा टाइम आपका नहीं लेने वाला, तीन क्वेश्चन का कलेक्शन है इसमें, तीन डिफरेंट कलेक्शन के क्वेश्चन से, तीन डिफरेंट टाइप क्वेश्चन से बच्चों, और आशा करते हैं कि आप लोग जल्दी जल्दी लाइव आएंगे, जितनी जल्दी आप आएंगे आपको सल्यूशन, उसका पेपर और सारी डिटेल्स मिलने वाली है, तो चलिए बिना देर किये, बिना किसी तरह का विलंब किये, क्लास को शुरू किया जाए, और मेरी आवाज, मेरा वीडियो आप तक प्रापर पहुँच रहा होगा, ऐसी उम्मीद है मुझे, तो बच्चों, पहला क्लास का प्रश्ण है यह जो चैप्टर का, इस पेपर का वो क्या है, write a python program to compute Fibonacci series using functions, एक python का प्रोग्राम बनाईए, जो Fibonacci series को generate करे क्या कहिए, तो solve करे, भईया Fibonacci series होती क्या है, 1, 1, 2, देखिए, 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 33, है ना, 33 नहीं होगा, हम लोग जब जोलेंगे 21 और 13 को, तो 21, 10, 31, 34, इस टाइप से बच्चों यह series बनती है, यहाँ पर इस series की सबसे important बात क्या है, कि पीछे के जो दो steps हैं, आप उनको जोलते हैं, तो नया step, अगला next consecutive steps generate होता है, इस series को Fibonacci series बच्चों कहा जाता है, तो आईए सबसे पहले, आपको यह बना के दिखाता हूँ मैं, कि how to check, how to develop this program, सभी लोग ध्यान दिजेगा और हमारे साथ जुलिएगा, तो आपको बहुत जल्दी Python से हम बना के, develop करके दिखाते हैं, उम्मीद करता हूँ कि आपको visibility एकदम clear होगी, आवाज एकदम बच्चों clear होगी, चलिए, तो एक Python का program जो Fibonacci series को बनाएगा, function से बनाएगा, ये मैं बना के दिखा रहा हूँ, समय बहुत कम लगेगा, ज्यादा समय लूंगा नहीं, चलिए, ध्यान से देखिए बच्चों, program to generate Fibonacci series, वो program जो बच्चों Fibonacci series को generate करता है, वही मुझे बनाना है, def, function का नाम मैंने रख दिया Fibon, देखना, function का नाम है आपके Fibon, कुछ variable लेना है मुझे, a बराबर 0, अब for i in range, मालीज़े मैं 20 steps की Fibonacci series चाहता हूँ, तो मैं क्या लिखूँगा, c बराबर, a plus b, a बराबर b, b बराबर c, print, c, अब main code लिखना है मुझे, ध्यान से देखिए, मैं call करूँगा function Fibon को, save कर दिया मैंने Fibonacci.py के नाम से, यह देखिए बच्चों, program आपके सामने है, visibility एक दम clear होगी, आशा करता हूँ, तो देखिए और इसको समझने की कोशिश करिएगा, program to generate Fibonacci series कैसे बनाया, Fibonacci नाम का function है, हमने Fibonacci को जब call किया, control यहां आएगा, A का मान 0, B का मान 1, series बनने हैं तो repetitive task होंगे, repetitive का मतलब क्या होता है, दोहराने वाले task होंगे, repetitive task को कैसे करना है, loop चलाया I का, range 20, तो बच्चे यह loop कितनी बार चलेगा, यह loop 20 times चलेगा, और उसमें हमने क्या किया, C बराबर A plus B, पीछे के दोनों step को जोड़ दिये, और अदला बदली कर दी, A का मान B पर कर दिया, और B का मान C पर कर दिया, यानि value को interchange कर दिया, तभी तो अगला step बनेगा, और हम print कराते जाएंगे, किसको C को, और वो भी horizontally, जड़ा देखिए, इसको चेक करिए सारे, देखो बच्चों, Fibonacci series बन चुकी है, आपको नजर भी आ रही होगी, मुझे पूरा भरोसा है इस चीज़ का, देखिएगा, 1 और 2, जुला, तो 3 बना, 3, 2 जुला तो 5, 5, 3, 8, 8, 13, 21, 21, 23, 34, 34, 25 और इस करम में, वो 10,946, multiple, 20 times, मैंने इसको बनाया, कभी-कभी ये भी बता देता है, कि कितने times, कि आपको series को generate करना है, how many times you will generate the series, तो वो अलग केस है, यहाँ पर उसने कहा, Fibonacci series बनाईए, वो मैंने बना के, बच्चों आपको दिखा दिया, ये आपका code है, और मुझे उम्मीद है, कि आप लोग इसको देख रहे होंगे, अभी नहीं देख रहे हैं, बाद में देखेंगे, जब भी आप देखेंगे, इसको फाइदा अवश्य मिलेगा बच्चों, और आपसे request है, कि O-Level with Ratnakar sir, टेलिग्राम चैनल का नाम है ये, आप उसको जोईन कर लीजिए, ये फाइले मैं send करूँगा, आपके पास along with papers, तो मुझे भरोसा है, कि ये प्रोग्राम आपकी समझ में आ चुका है, अगला problem, जिसको मुझे solve करानी है बच्चों, वो क्या है, ये देखिए, ये बड़ा अच्छा question है बच्चों, अच्छा क्यों कह रहा हूँ, आपका जो demo exam, आप लोग को मैंने करके दिखाया था, कि Nailit की site पे जाओगे, तुम्हें क्या मिलेगा, तुम्हें demo, demo क्या होता है, ये वो exam है, जो देकर आप idea लगा सकते हैं, कि real में practical कैसे होगा, उस exam में भी ये question आया है, इससे साबित होता है, कि जो मैं करा रहा हूँ, वो questions Nailit के पास हैं, और उसी तरह के प्रशना आपसे, वो पुनः पूछने का प्रयास करेगा, write a python program, that takes sentence as input, बचों, एक शब्द होता है, उसमें multiple word होते हैं, तो ये क्या कह रहा है, पता लगा ये, कितने sentence में word हैं, word बने शब्द हैं, कितने capital letter हैं, ये तो बहुत आसान है, कितने small letter हैं, कितने special symbol हैं, इस inputted sentence में, प्रशन अच्छा है, दुबारा आ सकता है, निवेदन करता हूँ, बहुत ध्यान से, इसको पढ़िये, समझ लेंगे, तक आपको दिक्कत नहीं आएगी, जवाब दीजे, समझ में आ रहा है, कि नहीं समझ में आ रहा, आशा करता हूँ, आपको समझ में आ रहा होगा, तो चलिए, अब इस प्रश्ण का, सॉलूशन, इस प्रश्ण को, कैसे मैंने किया है, टरीका क्या है, बहुत ही अच्छा प्रश्ण है, और उसका सॉलूशन भी है, बना चुका हूँ, मैं एडवान्स में, ताकि सॉलूशन बनाने का, जो समय है, वो मैं सेव करके समझाने पर लगा सकूँ ये देखो बच्चो ये आपको उम्मीद करता हूँ नजर आ रहा होगा ध्यान से इसको देखिएगा देखिए आईए इस प्रोग्राम को अब मैं समझाता हूँ आपने देख लिया होगा कैसे काम हो रहा है आपका एक फंक्शन मैंने बनाया है बच्चो किस नाम का फंक्शन है count underscore characters फंक्शन का नाम क्या है count underscore characters अब भईया इसमें हम एक sentence को पास करेंगे sentence मतलब वही अभी भी इनने आपको समझाया है sentence का मतलब होता है वाख के को हमने इसमें पास किया अब बच्चों आगे देखिए जो sentence आया हमने sentence.split फंक्शन से उसको तोला आपको पढ़ाया गया है कि बच्चों string का एक method होता है split method split method का work क्या है वाख में जितने word है उनको space से separate करना और हमने length को निकाला अगर 5 शब्द होंगे तो 5 word होंगे वो list बनेगी split क्या करता है? list बना देता है उसमें 5 word है तो length 5 हो जाएगी और वो किस variable पर आके store होगा word count पर यानि आपने खाली split function लगाया और word तो अपने आप बाहर निकल के आगया कुछ करना ही नहीं है इसके बाद तीन और variable है capital count यह capital numbers को capital character को small count small characters को special count special characters को यह क्या करेगा? यह क्या करेगा? store करेगा, कैसे करेगा? हमने एक लूप चलाया for care in sentence जो sentence भेजा तो बच्चों यह लूप क्या है? यह traversal का रूप है यह क्या है? यह traversing का लूप है traversing के लूप में क्या होता है? एक एक लेटर इस वाख के से किस variable पर आएगा? character पर हम चेक करेंगे यदि if character.is upper जिस character को तुमने रीड किया लूप के थ्रू इस upper क्या वो capital है? अगर होगा तो capital count में एक बढ़ा देंगे यह ना हुआ तो elif multiple condition है अगर वो character is lower मतलब small case में है तो तुमारा small count variable की value बलेगी और capital small के बाद अब हमें special symbol चाहिए special symbol कब मिलेगा? जब हम space को इगनूर कर दें तो मैंने इस case के लिए वच्चो क्या किया? elif not not पहले लगाने का मतलब है कि हम उल्टा चाहते हैं care.is space यानि अगर जो character की value है वो space नहीं है तो space होता तो सिर्फ easy space लगाते not ना लगाते तब हम किसको बलाएंगे capital पकल लिए, small पकल लिए space छोड़ दिए तो सहाज जाईर से बात है साहब वो क्या है? वो तुम्हारा क्या है? special symbol है बस इसके बाद हमने return कर दिया word count को, capital count को small count को और special count को word count में सारे words आएंगे capital counts में सारे capital letter आएंगे small count में सारे small letters आएंगे और special count में क्या आएगा? सारे special letter आएंगे function को test कैसे करना है? अब नीचे चलिए और समझने की कोशिश करिए दियान से देखिएगा बच्चो सबसे पहले मैंने क्या किया है? अब आपको function को कैसे test किये हैं ये भी समझा देते हैं define कैसे किये हैं तो बता दिया देखो ध्यान से sentence एक variable या input user से कहा एक sentence को इंटर करो उसमें जो भी तुम्हें चाहो भी मैं run करा के भी दिखाऊंगा उसमें capital डालो, उसमें small डालो doesn't matter और उसके बाद उसके बाद क्या करना है? word count, capital count, small count, special count बराबर function को call किया और उसमें जो sentence user से लिया था उसको बच्चों मैंने pass कर दिया बस सारे variable पे सारी value return होके आ जाएगी आप उनको एक-एक करके क्या करेंगे? print करा लेंगे number of words, word count number of capital letters, capital count number of small letters, small count number of special symbols, special count तो उमीद करता हूँ कि आपको बच्चों ये program समझ में आया होगा लेकिन जब तक output ना मिले तब तक बिकार है तो अब मैं दिखाने चा रहा हूँ output कैसे निकालोगे? देखो ये देखो enter any sentence आपको नजर आ रहा होगा बच्चों मैंने sentence देता हूँ मैं India is great देखो उसमें एक small है बाकि capital है great c-o-u-n small में t-r-y और हमने कुछ special symbol दे दिये ये देख लीज़े बच्चों entry कर रहा हूँ match कराओ verify करो कि क्या output program सही दे रहा है कि नहीं दे रहा है please verify this सब लोग देखेगा India is great country एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा ग्यारा small character हैं बिल्कुल सही है capital कितना है साहब एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ बिल्कुल सही है word कितने है एक word है दो word है तीन word है चार word है बिल्भी सही है special symbols कितने कितने special symbols हैं बच्चों ध्यान देना एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ अच्छा, ये अलग-अलग मानेगा इसको अलग, इसको अलग टोटल कितने हैं आठ special symbols है सोच लीजे perfect program perfect answer के साथ आपके सामने में लेकर आया हूँ समझाबी बच्चों मैंने आपको दिया logic क्या है, कैसे कर रहे हैं क्या उसका तरीका है तो आशा और भरोसा है कि आप लोगों को अवश्य बच्चों समझ में आया होगा किसी तरह का कोई तकलीफ आपको नहीं होई होगी तो इस प्रकार से दो प्रश्न तो करा दिये हैं भाईया, पास तो तुम इनी दोनों से हो जाओगे लेकिन तीसरा प्रश्न भी देखना जरूरी है क्योंकि भरोसा नहीं है कि कि सेट में क्या आएगा तो जो थर्ड क्वेश्चन है बच्चों वो आपको उमीद करता हूँ तो मैंने और जूम कर दिया है तो क्लेरली दिख रहा होगा क्या लिखा है मैंने write a python function that takes two lists एक function बनाओ जिसमें दो list को आप enter करें list मतलब आप जानते हैं collection of items दो different list को हम enter करें और हमें क्या है वो answer जो function है वो मुझे return क्या करेगा वो मुझे return करे true अगर कोई common item हो list first और list second common मतलब same item same position पर आजाएं तो true otherwise अगर नहीं आते ऐसा common item नहीं मिलते तो बच्चो क्या return करें वो return कर दे false चलिए तो ये देखिए अब आपके लिए प्रशन समझ में आ गया होगा बच्चो अब आपको इसका आपको इसका मैं दिखाने चलना हूँ क्या solution ध्यान से देखिएगा ये देखो ये देखिए function आपके सामने है बच्चो कैसे काम कर रहा है कैसे बना है ये आपको मैं तुरंट समझा देता हूँ देखिए common list ये आपका क्या हो गया ये आपका comment है एक def common नाम का function हमने बनाया list pass की l1, l2 ये भेजेंगे i का मान 0, d का मान 0 for i in range 5 ये loop क्यों चला रहे हैं ये हम list के index का निर्मालक कर रहे हैं क्या निर्मालक किया index का हमने बच्चों निर्मालक किया list के index का अब चेक कर रहे हैं पहली बार बताओ क्या index बनेगा 0, 1, 2, 3, 4 5 से कम तक चलेगा क्यों ऐसा है क्योंकि मैंने list भेजी हैं उसमें भी 5 element है अब पहली बार 0 पोजिशन चेक होगा L1 का I, L2 का I क्या दोनों बराबर हैं जी हाँ देखिए दोनों 0 पोजिशन पर दोनों बराबर हैं ये list आपको बच्चों नीचे नजर आ रही होगी मुझे ऐसा भरोसा है और अगर screen से cut रहा हो तो मैं आपको थोला सा ये फिर से मैं समझा दूँ क्योंकि ये हाँ अब देखिए कहां से चलेगा लूप 0,1,2,3,4 0 पोजिशन पर देखो दोनों आइटम कॉमन है न जवाब दीजे हैं जैसे ही बराबरी मिलेगी D कामान क्या हो जाएगा 1 और यहीं से अब चेक हो गया कामान मिल गया मैं आगे क्यों जाओ चेक करूँगा मैं अगर D कामान 1 के एक्वल है यानि बराबरी मिली है तो रिटर्न टू करूँगा else में रिटर्न क्या है false करूँगा तो देखिए बच्चों कितने अराम से आप और उसके बाद क्या है ये देखो function को मैंने call किया है ये line क्या है calling calling में हम क्या कर रहे है बच्चों L1 को भेज रहे है L1 variable पे L2 को function में भेज दिया process होने के बाद result R पे आएगा और R को तुम क्या करोगे print करा दोगे R को जब आप print कराएंगे तो output आशा क्यान रूप true ही आएगा जरा output देख लिजे देखे output true है क्यों अब मैं अब आपको output false करके दिखाता हूं कैसे false होगा बच्चों यहाँ एक जगा 20 किया एक जगा 2 कर दिया अब बताइए इस केस में क्या होगा equality match करेगी नहीं करेगी क्यों नहीं करेगी जिरोत position पर ही देख लो mismatch हो जाएगा loop वहीं से क्या होगा false हो जाएगा और answer क्या देगा false देगा जवाब दीजे उम्मीद करता हूँ आपको तीन के तीनों प्रश्न का solution बच्चों मैंने भेजा है आपके पास तीन के तीनों questions का solution दिखाया है मुझे भरोसा है कि आप लोगों को आपको समझ में अवश्य आया होगा बच्चों प्रश्न में कोई समझने में अगर आपके दिक्कत हो निवेदन करता हूँ पूँच सकते हैं आप किसी भी तरह का कोई query हो मन में तो आप please पूँचिए तीन प्रश्न तीनों मैंने बता दिये हैं और इस तरह से एक नहीं ये मेरा ख्याल है तीसरा या चौथा paper है बच्चों जो मैंने आपके सामने publicly solved भी कराया है बस अब आपको करना क्या है इस तरह के question और इस जैसे देखिए मैं कोई कोई तांतरिक या बाबा के तरह चमतकार की तो बात नहीं करता लेकिन मैं इतनी बात जरूर करता हूँ बच्चों इतनी बात जरूर है कि इस तरीके के प्रशन आपसे पूछे जाएंगे recursive functions list के functions dictionary का function ये सब वो functions हैं जो कि आपसे अवश्य पूछे जाएंगे तो आप request करता हूँ कि आप इसकी मेहनत कीजिए practice कीजिए और अगर किसी भी तरह की दिक्कत है हमारे साथ जो लिए हमारा वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं वीडियो शेयर जरूर करिएगा और भी बच्चे हैं जो नहीं जानते शायद वो देख लेंगे तो बस अब मैं आपसे अलविदा कहूँगा कल फिर सेम टाइम पे बजे नए पेपर्स के साथ उपस्तित होने के वादा करता हूँ बच्चो थैंक यू जैहन नमस्कार